धीरेंद्र शास्त्री को मिलने जा रही शिवरंजनी का महोबा में स्वागत। इस दौरान शिवरंजनी एक भक्त के घर ठहरीं। बागेश्वर धाम के प्रमुख आचार्य धीरेंद्र शास्त्री से मिलने जा रही MBBS की छात्रा शिवरंजनी यूपी के महोबा पहुंची, जहां उनका लोगों ने जोरदार स्वागत किया। इस दौरान वो एक भक्त के घर ठहरीं। महोबा में शिवरंजनी ने एक बार फिर से आचार्य धीरेंद्र शास्त्री को अपना प्राणनाथ बताया और गाने भी गाए। श्री हेमकुंड साहिब में बड़ी रौनक, भारी बर्फबारी के बाद भी बढ़ने लगी श्रद्धालुओं की संख्या। दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित गुरुद्वारा श्री हेमकुंड साहिब पहुंचने को लेकर श्रद्धालुओं को उत्साह बढ़ने लगा है। रोजाना करीब 5000 तीर्थयात्री यहां पहुंच रहे हैं। जब हेमकुंड साहिब के कपाट खुले थे तो यहां डेढ़ से 2000 तीर्थयात्री पहुंच रहे थे। हालांकि इस बार अभी भी पूरा इलाका बर्फ की आगोश में है और यहां पहुंचना आसान नहीं है। अभी तक हेमकुंड पहुंचने वालों की संख्या इकसठ हजार को पार कर गई है, जो पिछले वर्षों से ज्यादा है। जबकि इस बार की यात्रा कठिन मानी जा रही है, लेकिन कड़ाके की ठंड के बावजूद लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है। सोलन में दो दिवसीय भव्य श्याम महोत्सव का किया गया है आयोजन। बाबा श्याम के जयकारे के साथ निकाली गई निशान यात्रा। सोलन में श्याम महोत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया गया, जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। आस्था से सराबोर ये भव्य नजारा राजस्थान के सोलन का है। यहाँ बाबा श्याम के जयकारे के साथ साथ धूमधाम से निशान यात्रा निकाली गई। इस मौके पर यात्रा पर पुष्प और इत्र की वर्षा की गई। बड़ी संख्या में बाबा के भक्त इस मौके पर झूमते नजर आए। पूरे रास्ते श्रद्धालु खाटू वाले श्याम बाबा के जयकारे लगाते हुए मदमस्त नजर आए। श्याम संकीर्तन महोत्सव का खास आकर्षण शोभा यात्रा रही, जिसमें कलाकार भगवान की वेशभूषा में नृत्य करते नजर आए। कानपुर का मंदिर मानसून से सात दिन पहले करता है सटीक भविष्यवाणी। जगन्नाथ मंदिर के इस करिश्मा से वैज्ञानिक भी हैरान। जगन्नाथ मंदिर कानपुर के प्रमुख मंदिरों में से एक है। इस मंदिर के प्रसिद्ध होने का एक प्रमुख कारण है कि ये मंदिर बारिश होने की भविष्यवाणी सात दिन पहले ही कर देता है। कानपुर शहर से लगभग 50 किलोमीटर दूर घाटमपुर में बेहटा बुजुर्ग गांव में यह मंदिर मौजूद है। यह मंदिर देश के बेहद प्राचीन मंदिरों में से एक है। इसे गोल गुम्बद और सांची स्तूप की शक्ल में बनाया गया है। जगन्नाथ मंदिर में भगवान जगन्नाथ, बलदाऊ और सुभद्रा की काले पत्थर की प्रतिमा विराजमान है। यह जगन्नाथ मंदिर भारत भर में अनोखा है। इस मंदिर के भगवान की मूर्ति के ऊपर छत में चमत्कारी पत्थर लगे हैं, जो मानसून के आने की सटीक भविष्यवाणी करते हैं।
अयोध्या के पौराणिक स्थलों का होगा सुंदरीकरण। सुंदरीकरण के लिए 21 धार्मिक स्थलों की हुई पहचान। राम की नगरी अयोध्या में जहां एक तरफ भव्य मंदिर का निर्माण तीव्र गति के साथ चल रहा है, तो दूसरी तरफ अयोध्या का वैभव पुनर्स्थापित हो रहा है। पौराणिकता को सहेजते हुए धर्म नगरी अयोध्या को विश्व स्तरीय पर्यटन नगरी के रूप में विकसित किया जा रहा है। इसी क्रम में अब पंचकोसी और चौदह कोसी परिक्रमा पथ पर स्थित पौराणिक तीर्थों का सुंदरीकरण किया जाना है। हालांकि दो चरणों में राम नगरी के करीब 40 तीर्थ स्थलों का सुंदरीकरण किया जाएगा। इसके लिए 21 स्थलों का चयन भी किया जा चुका है।